हैलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी ठीक होंगे। तो आज करने वाले हैं हम कला संस्कृति का टेस्ट, जिसमें हमने शामिल किया है 20 क्वेश्चनों को। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। खीर मोहन के लिए प्रसिद्ध स्थान है, खीर मोहन के लिए प्रसिद्ध स्थान है वो आपको बताना है। Mount Abu Sirohi, option B Bhusawar Bharatpur, option C है जयपुर और ऑप्शन डी है गंगापुर सिटी सवाई माधोपुर। कौन सा स्थान है जो खीर मोहन के लिए प्रसिद्ध है? तो आप सभी को पता होगा कि जो गंगापुर सिटी है सवाई माधोपुर, वो खीर मोहन के लिए प्रसिद्ध स्थान है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अंगद आभूषण है, अंगद आभूषण कौन से मतलब अंग में पहना जाता है वो आपको बताना है दोस्तों। तो हाथ में पहना जाता है या फिर पैर में पहना जाता है, सिर में पहना जाता है या नाक में पहना जाता है। तो अंगद कहाँ का आभूषण है? हाथ का, पैर का, सिर का, नाक का। जो अंगद है दोस्तों हाथ का आभूषण है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। गांव में गोबर से थापे जाने वाले उपले, थेपड़ी, कंडे व छाणों को वर्ष भर सुरक्षित रखने के लिए बनाए जाने वाले घर को कहते हैं। क्या कहते हैं उस घर को वो आपको बताना है। जिसमें क्या करते हैं, गोबर की जो क्या होती है, थापड़ी होती है या फिर कंडे होते हैं, उनके ऊपर क्या किया जाता है, गोबर का लेप किया जाता है और उसके अंदर गोबर थापड़ियों को रख दिया जाता है, छाणों को रख दिया जाता है और उनके ऊपर क्या कर दिया जाता है, गोबर का लेप चढ़ा दिया जाता है। तो उसको क्या कहा जाता है वो आपको बताना है। हिंट आपको साइड में भी दिख रहा होगा, ठीक है। तो बताना है ऑप्शन क्या कौन सा इसमें राइट होगा। ऑप्शन ए ताती, ऑप्शन बी जाजम, ऑप्शन सी आलंग या फिर बटेवड़े और पिंडारा। तो क्या कहा जाता है दोस्तों? ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बटेवरे व पिंडारा इसको कहा जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। राजस्थान में चित्रकला की शुरुआत किसके शासनकाल में हुई थी? राजस्थान में चित्रकला की शुरुआत किसके शासनकाल में हुई थी दोस्तों? तेज सिंह या फिर राणा कुंभा, राणा सांगा या फिर महाराणा प्रताप। किसके शासनकाल में राजस्थान में चित्रकला की शुरुआत हुई थी यह आपको बताना है। ऑप्शन बी राणा कुंभा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पिछवाइया कौन से जिले की प्रसिद्ध है? पिछवाइया कौन से जिले की प्रसिद्ध है? मैं आपको बता देता हूं कि पिछवाइया क्या होती है। तो पिछवाइया होती है कपड़े पर कृष्ण की बाल लीलाओं का अंकन किया जाता है, उनको पिछवाइया कहा जाता है। पर ये कहाँ की प्रसिद्ध है आपको ये बताना है कि पाली जिले की है या फिर राजसमंद जिले की प्रसिद्ध है या फिर उदयपुर की है या फिर डूंगरपुर जिले की प्रसिद्ध है। तो जो पिछवाया है वो राजसमंद जिले की प्रसिद्ध है। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
जालोर क्षेत्र का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। जालोर क्षेत्र का प्रसिद्ध लोक नृत्य कौन सा है बताना है जी आपको। ढोल नृत्य है या फिर डांग नृत्य है, फेजर नृत्य है या फिर गेर नृत्य है। कौन सा नृत्य जालोर क्षेत्र का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो ऑप्शन ए ढोल नृत्य इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो ढोल नृत्य है वो भीनमाल जालोर में मनाया जाता है दोस्तों। इसी के साथ में गेर नृत्य की बात की जाए तो गेर नृत्य जो है उदयपुर का प्रसिद्ध है। कहाँ का प्रसिद्ध है? उदयपुर का प्रसिद्ध है, जो होली पर किया जाता है और पुरुषों के द्वारा किया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से कौन सा नृत्य कंजर जाति की महिलाओं के द्वारा किया जाता है? तो कंजर जाति की महिलाओं के द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है दोस्तों, वो आपको बताना है। लांगोरिया नृत्य, चक्री नृत्य, बिंदोरी नृत्य या फिर चरी नृत्य। तो कौन सा नृत्य किया जाता है कंजर जाति की महिलाओं के द्वारा? ऑप्शन बी चक्री नृत्य इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। जो चक्री नृत्य है वो कंजर जाति की महिलाओं के द्वारा किया जाता है। और साथ ही में दोस्तों जो चक्री नृत्य है वो कोटा बूंदी बारा का प्रसिद्ध नृत्य है, यहाँ पर यह नृत्य किया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। शिव व भस्मासुर की कथा पर आधारित लोक नाट्य है। तो शिव व भस्मासुर की कथा पर आधारित कौन सा लोक नाट्य है वो आपको बताना है। तुर्रा कलंगी, कुचामनी ख्याल, गौरी या हेला ख्याल। ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो गौरी है दोस्तों वो शिव व भस्मासुर की कथा पर आधारित लोक नाट्य है। और साथ ही में दोस्तों गौरी लोक नाट्य है वो उदयपुर में भील जनजाति के द्वारा किया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सुशिर वाद्य यंत्रों में सर्वश्रेष्ठ वाद्य यंत्र सहनाई है, जिसका आपको डायग्राम दिख रहा होगा, जिसे किन नामों से जाना जाता है। तो सहनाई जो है उसको किन नामों से जाना जाता है वो आपको बताना है। मशक और नागफणी के नाम से जाना जाता है, या फिर तारपी और भपंग के नाम से जाना जाता है, या फिर नफीरी और सुंदरी के नाम से जाना जाता है, या फिर रबाब और रबाज के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन सी नफीरी और सुंदरी के नाम से सहनाई को जाना जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से कौन सा वाद्य यंत्र ऐसा है जो एक जंतु का अंडा है और समुद्र से उत्पन्न होता है? ये सभी को पता होगा दोस्तों, जो जंतु का अंडा होता है और समुद्र से उत्पन्न होता है, जिसको फूंक मार के बजाया जाता है, वो कौन सा वाद्य यंत्र है वो आपको बताना है। तो जो ऑप्शन डी है शंख, वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मेवाड़ी बोली का संबंध कौन से जिले से नहीं है वो आपको बताना है। तो मेवाड़ी बोली का जो संबंध है दोस्तों कौन से जिले से नहीं है पूछा है, वो आपको बताना है। जो मेवाड़ी बोली है वो राजसमंद जिले में बोली जाती है, चित्तौड़गढ़ में भी बोली जाती है और उदयपुर में भी बोली जाती है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी मेवाड़ी बोली का संबंध बारह जिले से नहीं है। राम रासो के लेखक है, राम रासो के लेखक कौन है वो आपको बताना है। जान कवि, दयाल दास, माधोदास या बांकी दास। ऑप्शन सी माधोदास इसके लेखक है राम रासो के। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लोक देवताओं में सबसे लंबा गीत किस देवता का है?
हड़बू जी, गोगा जी, रामदेव जी या तेजा जी? तो ऑप्शन सी रामदेव जी का क्या है? लोकगीत लोक देवताओं में सबसे लंबा है। जबकि अगर लोक देवता और लोक देवियों को दोनों को मिलाकर पूछा जाता है कि क्वेश्चन ऐसे बन जाता है कि लोक देवता और लोक देवियों में सबसे लंबा लोकगीत किसका है, तो उस कंडीशन में आपको जीण माता आंसर देना है। लोक देवता और लोक देवियों में पूछ लिया जाए तो कौन सा आंसर बताओगे? जीण माता बताओगे। सबसे लंबा गीत किसका है? जीण माता का है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस लोक देवी के मंदिर में जलने वाले दीपक की ज्योति से केसर टपकती है? तो किस लोक देवी के मंदिर से जलने वाले दीपक की ज्योति से केसर टपकती है? लुटियाना या लटियाना माता, दधिमती माता, सचिया माता या फिर आई माता? तो ऑप्शन डी आई माता आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आई माता का मंदिर जोधपुर जिले से संबंधित है और साथ ही में दोस्तों इस माता के मंदिर में जलने वाले दीपक की ज्योति से क्या टिपकती है? केसर टिपकती है। याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निष्कलंक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? निष्कलंक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे वो आपको बताना है। लालदास जी, नवलदास जी, संत माव जी या फिर गोरखनाथ जी। ऑप्शन सी संत माव जी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। संत माव जी का संबंध ब्राह्मण परिवार से है और साथ ही में संत माव जी का जन्म डूंगरपुर जिले में हुआ था। ये भी क्वेश्चन याद रखा करो दोस्तों, मैं इंपॉर्टेंट बातें जो बोलता हूँ क्वेश्चन के साथ वो भी आप याद रखा करो, वो भी एग्जाम में पूछी जाती है। और साथ ही में दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाकम राजा का प्याला पीकर कभी झूठ नहीं बोलते हैं, उपरोक्त कथन का संबंध कौन सी जनजाति से है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा भी गया एग्जाम में कि ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, कंजर जनजाति से संबंधित है ये कथन। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कौन सी जनजाति में घर के किवाड़ नहीं रखती है? क्योंकि जब पुलिस इन्हें पकड़ने आती है तो पीछे से भाग जाते हैं। तो कौन सी जनजाति के बारे में पूछा गया है दोस्तों, बताना है आपको। ऑप्शन ए कंजर जनजाति इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये भी कंजर जनजाति के बारे में ही कहा गया कथन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बच्चे के जन्म के बाद प्रथम होली पर ननिहाल पक्ष की ओर से उपहार रूप में कपड़े, मिठाई व फूल भेजे जाते हैं का संबंध किस रीति रिवाज से है? तो जब बच्चे का जन्म होता है क्या होता है, प्रथम होली आने पर क्या किया जाता है, ननिहाल पक्ष की ओर से उपहार भेजे जाते हैं, कपड़े भेजे जाते हैं, मिठाई भेजी जाती है व फूल भी भेजे जाते हैं। कौन सा रीति रिवाज है दोस्तों? आप सभी को पता होगा अगर आप गांव से हो तो। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ढूंढ इसे कहा जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस किले में रक्षा हेतु शत्रुओं पर चांदी के गोले दागे गए थे? चूरू का किला, सज्जनगढ़ का किला, बाला किला या फिर दौसा का किला? कौन से किले में दागे गए थे दोस्तों? तो ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, चूरू के किले के अंदर शत्रुओं के ऊपर चांदी के गोले दागे गए थे। चूरू का जो किला है दोस्तों उसका निर्माण है कुशाल सिंह के द्वारा करवाया गया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
एकमात्र ऐसा मंदिर जिसके द्वार जनता दर्शन हेतु वर्ष में एक बार शिवरात्रि के दिन ही खुलते हैं। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिद्धेश्वर शिव मंदिर है जिसके दरबार वर्ष में एक बार ही जनता दर्शन के लिए खुलते हैं, जो कि जयपुर जिले के अंदर स्थित है। कहां पर स्थित है? जयपुर जिले के अंदर स्थित है। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।